हलो एवरिवन मैं रहूल मिस्वा यूटूब चैनल दी पाई यार स्क्वाइर में आज आप लोगों के साथ में मार्च मंत की बैंकिंग एंफिनेंस अवरनेस के कुछ अच्छे कुछन डिसकस करने वाले हैं जैसा कि आप लोगों को पता है कि इस चैनल पर हम लोग हर महिने की बैंकिंग एंफिनेंस अवरनेस के कुछन डिसकस करते हैं लगातार हम लोग डिसकस करते हैं और अभी हम लोगों ने जनुरी और फरोरी मन्त की वीडियो बनाकर डाल दी है बैंकिंग एंफिनेंस अवरनेस पीडे भी आप लोगों को दी जाती है, ठीक ना, तो इसी सीरीज को आज हम लोग आगे बढ़ाते हुए, आज हम लोग जो है, मार्च मंद की बैंकिंग है, फिनेंस अवर रिसकोर को डिसकस करेंगे, उसके एक दो दिन के अंदर हम लोग जो है, टाप 100 करेंट अफेर्स आफ आजम में भी बहुत पुराने स्टेक्स उठा कर नहीं लाते हैं, जो रिसरीख्स करेंगे चाहे वो पर नेसनल पार्क, जाया व्रवली संक्शूरीजह हो जाया जौ भी स्टेटिक का बनेगा, मन्तली उसको डिसकस करेंगे, ठीक है न? तो सारय की सारी चीजों को वीडियो को लगातार मिलेगा. banking awareness हो गया, current affairs हो गया, statics हो गया. इनके साथ-साथ आप लोगों को डियाई के भी वीडियो लगातार मिलेगा है. आप लोग जाकर देख सकतें, प्लेइस्ट बना दीगी. वहाँ पर आप लोगों को डियाई में मिलेगा. ठीक ना और रही बात इनकी PDF की तो जो PDF आज मैं Banking and Finance Awareness के लिए लेकर रहा हूँ इसको मैं अपने Facebook पर डाल दूँगा अगर आप लोगों ने Facebook नहीं जाइन किया है तो आप लोग जाकर वहाँ पर जाइन कर सकते हैं आप लोगों को पीडियोग मिल जाएगी और Facebook जाइन करने के फायदा ये भी है कि वहाँ पर मैं जो Current Affairs के लगाता हूँ और प्विजिस कराता हूँ मैं सारे कि सारे Current Affairs के कुश्चन वहाँ पर डिस्कस कराता हूँ और खुद उनका आंसर भी देता हूँ ठीक है ना योगर आप लोग वहाँ पर जाकर पार्टिसिपेट करेंगे तो जो Current Affairs के कुश्चन छूड़ जाएंगे देखे, Current Affairs तो भी बहुत जादा ब्राड होता है ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो हम Top 100 कुश्चन ले आते हैं वही ही Current Affairs है उससे भी जादा और Current Affairs होता है लेकिन हम लोग Top 100 लिए करते हैं कि Exam Point अभी उससे बहुत जादा महत्पूर होते हैं उसमें से Question आने के Chances जादा होते हैं लेकिन उसके बाद जो Current Affairs बच जाते हैं उसको हम लोग अपने Facebook गूर्प पर जोएंग डिसकस करते हैं आप लोग वहाँ पर जाकर Telegram भी जोएंग कर सकते हैं वहाँ से भी इसका आप लोगों को जो है लिंक में उसका PDF मिल जाएगा और हमारा WhatsApp ग्रूप भी है WhatsApp नंबर इस वीडियो के नीचे आप लोगों को देखे सो हो रहा होगा वहाँ पर भी आप लोग personally connect हो सकते हैं वो मेरा ही number है personally connect होकर आप लोग भी PDF ले सकते हैं तो किसी ने किसी तरीके से आप लोग connect होईए और चीजों को solve करिये, पढ़िये, अच्छे से पढ़ाएए आप लोगों को करने ठीक ना बात को बहुत ज़्यादा लंबा नहीं कीचेंगे, हम लोग अब सीधे मार्च मंद की बैंकिंग और फिनाइन सवरेनेस के questions को discuss करेंगे, एक एक question आप लोगों के सामने आयेगा, और जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में बताया हूँ, इस वीडियो में फिर से आप लोगों से बता रहा हूँ कि question आप लोगों के सामने आयेगा, उसके बार में आप लोगों के दिमांग में आजाना चाहिए, आप लोग कमेंट करके नहीं बता रहे हैं, तो जहां पर भी बैठे हैं, लेटे हैं, जैसे भी आप लोग वीडियो देख रहे हैं, एक बार आपको आपके दिमांग में आप लोग बोल दीजिए, जो भी आंसर हो, आप लोग उसको बोलिए, आंसर देना जरूरी है, सही है या गलत, यह उतना जरूरी नहीं है, क्योंकि गलत होगा, तो हम उस पे काम करेंगे, solution में बताओंगा, सही answer में बताओंगा, लेकिन अगर हम आंसर देंग तो चलिए बात को बहुत ज़्यादा लंबानी कीचेंगे, देखेंगे कि पहला question क्या कह रहा है, तो देखिए इसमें क्या बोला गया है, American Credit Trading Agency Fitch has lowered the GDP of India for the fiscal year 20, from 5.1 percentage to hard percentage, अमेरिकी Credit Trading Agency Fitch ने, वित्वर्स 2020 के लिए भारत की GDP को 5.1% से गटा कर कितना कर दिया गया है, इसम अंसर हो जाए को option number D, option number D इसका answer हो जाए तो 5.1 से गटा कर 4.9 percentage कर दिया है, और अगर headquarter की बात करें हम लोग, अगर हम लोग Fitch की headquarter की बात करेंगे, इसका headquarter New York USA में है, और president और CEO की अगर हम लोग बात करेंगे, तो पॉल टेलर, ठीक ना, president और CEO की अगर हम लोग बात करे ज़्यादा कमी आ गई है, आप लोगों को पता होगा की कोरोना बहुत ज्यादा फैला हुआ है, हर देश में, ऐसा नहीं की कोई इंडिया में, globally Corona कुरी तरीके से फैला हुआ है, और जिसका असर भी हमारी GDP पर मारी manufacturing पर बहुत ज्यादा हो रहा है, उसी के वज़े से जो GDP ह इंडिया की 5.1% से घटा कर 4.9% कर देगे, ठीक चले नेक्स देखेंगे, विच प्राइवेट सिक्टर बैंक टाइस अब बिद ऑनलाइन फूद डिलेवरी एंड ओर्डरी एप जुमेटो तो लांच एक और रांड़ेट क्रेडिट कार्ड पावरड बाइ मास्टर कार्ड हिंदी में गर बात की जाएगे तो किस देखेंगे के बैंक ने मास्टर कार्ड रांच करने के लिए ऑनलाइन फूद ऑर्डरिंग और डिलेवरी एप जुमेटो के साथ ने एक अन्यूद पर हस्ताक्षर किया है, संबन अस्ताफ़क किया है, यह आप्सन सा आप लोगों के पहले रत्नाकर बैंट के नाम से जानती थे और अभी जो है यह जुमेटो के साथ में टाइए आप करके, इस दो टाइप के क्रेडिटकर लांच करने वाला है, पहला हो जाएगा हमारा बेस्यृक अधीशन और दूसरा हो जाएग प्रीम अधीशन तूसरा चाहेगा। basic edition में पांस रुपए annual का हमारा membership होगी basic edition में पांस रुपए annual का हमारा membership होगी और प्रीमियम एडिशन में त्थीं सा रुपए की अनुवल मेंबर्शी और इस कार्ड से पेमेंट करने पर 10% का Jumato wallet cash bag भी मिलेगा, 10% का Jumato wallet cash bag भी मिलेगा, अगर आप भी इस card से payment करते हैं तो और बात यहां पर Jumato की और RBL की हो रही ही तहा, Jumato का headquarters group रहां हो जाएगा, Jumato की CEO जो हो जाएगे, इपिंदर गोयल हो जाएगे, मुंबई हो जाएगा, CEO इसके हो जाएंगे हमारे CEO हो जाएंगे विस्वीर अहुजा और यहां पर बात Mastercard की भी हुई है Mastercard की भी हुई है Mastercard का Headquarter कहां पर हो जाएगा New York ESC में जाएगा और इसका अंसर अप्सन नमबर नेक्स्ट कुशन देखेंगे Recently State Bank of India has switched to CBBA method from the projected balance sheet, TBS method, the C in CBBA denotes हलही में State Bank of India ने unmanaged balance sheet BD से CBBA पद्रेट पर स्विच किया हुआ है CBBA में C का मतलब क्या है और इसका जो अंसर हो जाएगा option number E, C का मतलब हो जाएगा कैस और अगर हम लोग C की बात करें तो C, V, V जो यह पूरा है इसका फुलपाउम अगर हम लोग बात करेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा cash budget based assessment इसका मतलब हो जाएगा इसका फुलपाउम हो जाएगा और SBI ने ऐसा क्यों किया है SBI ने ऐसा क्यों किया यह भी जानना है जरू है तभी SBI ने जो है corporate के fund based working capital के assessment के लिए जो है projected balance seed method से switch करके cash budget based assessment method को adopt कर लिया है और यह करने के पीछे उसका region ही है कि SBI का अनुवान है कि financial year 2021 में financial year 2021 में SBI का जो business है 11.50% तक बढ़ सकता है 11.50% तक बढ़ सकता है इसी बात को ध्यान में रखते हैं कि इसने जो भी अच्छे corporate के अच्छे corporate का मतलब जाएगा कि जिनका कोई NPA नहीं है जो loan time to time दे रहे है payment term जिनके अच्छी है उनको refinance करने के लिए उनको फिर से loan देने के लिए इसका दूसरा रीजन ये भी है कि digital transaction इतने ज्यादा हो रहे है कि इन्हें monitor करना SBI के लिए असान नहीं है इन्हें monitor करने के लिए अच्छे से इनको monitor कर पाए इसलिए SBI ने CBBA method को adopt किया ठीक ना और बात यहां पर SBI की हो रही है SBI का headquarters क्या हो जाएगा है SBI का headquarters मुंबई में है ठीक ना चेर्मैन को हो जाएगे ये comment करके आप लोग बताएंगे और अगर हम लोग SBI के digital banking partner की बात करेंगे तो योनो जो है YONO यह हमारा SBI का digital bank इसका digital banking partner है ठीक चलिए next देखेंगे विच इंडियन institute of technology along with evoke society signed a tripartite agreement with NABAD to set up three former production organization के साथ मिलकर किस भारती प्रोड़र्वी की संस्थान ने नाबाड के साथ तीन किसान उत्पादन संगठन स्थापित करने के लिए तुर्पक्षिय समझोते पर अस्ताक्षर किया है तो आप लोगों वो आयाटी का नाम बताना है कौन से इंडियन institute ने इंडियन इस्टीट ने इवक society के साथ मिलकर नवाड के साथ में तो इसका जो आंसर हो जाएगा आप्शन नंबर ए आयाटी मंडी आप लोग एक बार ना अंसर फूस्य देने की कुशिस की आति जैसे भी आप लोग जिसने वीडियो देख रहे हैं कुश्चिन जितनी देर में पढ़ रहा था आप लोगों की दिमाग में अंसर आना चीए जाना जाना चीए है इसा नहीं का आराम से लाट लेवीडियो देख रहे हैं और चले इसा इती मंडी इवोक सोसाइटी और नाबाड ने जो है हिमांचल प्रदेश के मंडी चिले में इंसांपित करने के लिए ट्रपक्षी समझेटे प्रस्टाक्षर किया है और इसका जो करना है और हिमांचल प्रदेश के मंडी जिले में इसका निर्माण किया जाना है ठीक है और ना बाढ़ ने इसकेलिए 25 तुबर्ण पर दिले दे दिया है और जो है इवोक ससाइटी हम लोग बात करें इवोग सोसाइटी का इवोग सोसाइटी की जो है यह मंदी जिल्य की 5 पंचायतों मैं महिलाओं को छोटे उद्युग लगाने की जो ट्रेनिंग इंफॉर्मेशन गौइडेंस इसारे चीज़ें करती हैं यहाँ पर मंदी गोरिकिमांचल प्रदेश में हिमांचल प्रदेश के स्यूं कॉन हो जाएंगे जैराम ठापुर यह वो वंदेश के सियूं सब्सक्राद consultants पालगों स्टैप्ना इखेगा मुंबई हो जाएगा मुंबई नावाड का न्युलेगों अगर आप लोग कोई भी कुश्यन पढ़ते हैं तो आप लोग कोई नया च्टेट आ रहा तो इसकी कैपिटल पता होनी चाहिए नया कंट्री आ रहे तो कैपिटल करेंसी पीम गौर्णर पीम या प्रिसुडेंट जो होना वो पता होना चाहिए इस तरीके से अगर आप त्या यहां पर आया ती मंडी मांचल प्रदेश में तो हिमांचल प्रदेश में कौन से नेशनल पार्क है और सवाइड लेफ संक्चुरी है है या नहीं है यह आप लोग कमेंट करके बताएं तीक फिले नेक्स्ट कुश्यन देखेंगे नेम दी इंडिया डिश्टल पेमेंट प बलाप लापत हुआ है वंहीं यह आप्सिंस आप लोग के सामने की इसका अंसर हो जाएगा अप्सिंस नंबर सी पेटियम हो जा यहाइगा पेटियम के सब्सीड़ी है इसे जो है आयाटीय असे ब्रोक्रेस लाइसस्यम मिल चुका है थिक ना अब इसके बाद ने जो पेट और अगर इसकी parent organization की बात करें हम लोग PTM की 197 communication जो है PTM का parent organization है As per the report titled OECD Interim Economic Assessment Coronavirus The word economic at risk, what is the estimated growth rate of India for the year 2020 OECD Interim Economic Assessment Coronavirus The word economy in risk सीर्षक वाली रिपोर्ट के रुशार वर्स 2020 में भारत की अंगमानित दिकास दर के आई इस question का हिंदी भी मतलब होगा और इसका answer होगा option number C 5.1% कितना 5.1% जो इसका answer हो जायागा और इस report को जो है OECD यानि की organization for economic cooperation and development ने पब्लिश किया है इस report को जो है Urbanization for economic cooperation and development ने पब्लिश किया है इसमें इंडिया की GDP को 6.2 प्रत्सत से गटा कर 5.1% कर दिया गया है यानि कि पहले यह जो अनुमानित GDP थी इंडिया की 6.2 प्रत्सत थी बाद में इसको गटा कर 5.1% कर दिया गया है और यह सब जो GDP में चेंजे जाया है जो GDP मे कमी आ रही है इस सारा कुछ कोरोना की वह जैसे हो ना कोरोना की जैसे बिजनिस वह बहुत ज्यादा अफ्रक्टेड है इकना manufacturing सिक्टर बंद हो चुका है lockdown की जैसे सारी चीचिव बंद इस वज़ेसे जो GDP देश की यह कम जादा हो रही ज्यादा तो ही नहीं दिये कमी हो रह ठीक ना और अगर हम लोग बात करें economic survey 2019 and 2020 economic survey 2020 के अनुसार जो इंडिया की GDP थी जो इसकी बात कर रहा हूं मैं इसमें जो है इंडिया की GDP जो है और अगर हम लोग बात करें OECD की है तो अगर हम लोग इसमें बात करेंगे फ्रांस में इसका है एड़कोर्टर हो जाएगा ठीक ना और इसके जनरल सकेटरी का ओने यह आप लोग कमेंट करके बताएंगे यह आप लोग कमेंट करके बताना है और अगर हम लोग GDP की बात करें एंसो की अगर हम लोग बात करें जीडीपी की तो 2019 से बीस के बीच में जो है एंसो के हिसाब से इंडिया की जीडीपी कित्वी रहने वाली थी पांच परती है लेकिन 2020 से बीच में 2021 की जो कोरोना के विज़ेसिसमें भी कमी आई है और यह जो है अनुमानित GDP के थना कितनी है 4.9 पर परफ्रेंटीज आप दी ओमेन एकाउंट हुल्डर अंडर भी इंडिया स्कीम एज उन 17 फरवरी 2020 बित्र मंत्राले के आपड़ों के अंशार 17 फरवरी 2020 तक इंडिया योजना के तहत महिला खाता धार्रकों की संख्या क्या है महिला काता धार्रकों को प्रतिसक्त क्या है य इसका आंसर जो जाएगा एक्टीवन परसंट आप्शन नमबर ही इतना एक्टीवन परसंट जो है महिला एकाउंट होल्डर से कब तक 17 फरवरी 2020 तक में यह डाटा किसका था मिनिश्ट्रिया फिनेस जित्र मंत्राले का यह डाटा था मिनिश्ट्रिया फिनेस ने अभी जो इंडिया स्कीम के तहत में एक्यासी प्रत्सक महिलाओं का ही एकाउंट है इसमें से एक्टीवन परसंट जो है महिलाओं का ठीक ना अगर बात करेंगे श्टेंड़ इंडिया स्कीम की वैसे चलिए ठीक टोलक्स एक्स्टेंड करता हूं इस खृचिन को मैं लिकिन यह सारी स्कीम देख सकते हैं चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं इंडिया स्कीम की बारे में इसका मोटो क्या था इसका मोटो था कि इंट्रप्रियोर्शिप को और जॉब क्रिएशन को बढ़ावा देना था इसके तहत में बैंकों को दस लाख रुपए से लेकर एक करोन तक का लोन कम से कम एक सेडूल कास्ट या सेडूल ट्राइब को देना होगा और कम से कम एक महिला को यह लोन देना होगा यह हमारी जो भी जıtने भी खाते कुले हुए थे उसमें से क्यासरी प्रतसत्त खाते मैलाओं के थे बाकी जो से इसकथ हुआ थे यह लेका मैस्टरियां की इसाब से आया हुआ था ठीकी ना और इसी डाटा के हिंसाओ क्योंकि मिनिश्टरिया फिंस ने जो है ऐसा थोए नहीं किसी स् भी हम लोग बात की ती अब हम लोग बात करेंगे प्रधान मंत्री मुद्ब्ब्रायुजना के बारे में इसका भी डाटा रिलीज किया गया है और इसके तहित में है ट्वेंटी टू प्ट्रां चुनिजया गया था टूतल लून दिया गया था इतने का लों से 15.75 साथ पाँच क्रोन 15.75 बहुता इतने रुपएट का लून जो था महिलाओ को दिया गया था यानि कि लगबक 70% मंत्री मुद्रा योजना के तहत में 17 2020 तक लगबग 77 33 लौन जो है वो महिलाओं को दिया गया था और प्रधान मंत्री मुद्रा योजना के अगर मेलग बात करें यह 8 अपरेल को लाउंच हुई थी 8 अपरेल 2015 में जो ही लाउंच किया गया था ठीक ना और इसी के साथ साथ न प्धान मंत्री जन्दन यूजना कंभी डाटा रिलीच किया गया था राइस अगस्ट 2014 को अधानमंत्री जन्दन यूजना लॉजञाँ किया था यह जयना क्या है इसके बारे में नहीं जाएंगे इसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंग मैं आपर मूंसे बोल दिया है ल वो मिनिस्ट्रिया फिनेंस के दर जो डाटर रिलीज किया गया था प्रधान मंत्री जंदन यूजना के लिए उसके अनुसार प्रधान मंत्री जंदन यूजना में टोटल 38.13 करोन खाते को लिए अगर हम अब देखें इसका तो लगबग 53% आ जाएगा तो प्रधान मंत्री मुद्रा यूजना के तहट में लगबग 53% प्रधान के खूलेटे अब हम लोग अटल पेंसन यूजना की बात कर लेते हैं अटल पेंसन यूजना का भी डाटर रिश किया गया है इसके तहट सब्सक्राइबर में से 93 लाक सब्सक्राइबर जो महिलाओं के थे टोटल टो फॉइंट वंपाइबर थे जिसमें से तिरान लग लाक जो थी यह महिलाएं थी यह वूमेन थी और इसका प्रत्सत अगरम लोग देखा जाए तो लगबग 43% जो था प्रधान मंत्री अटल पे सब्सक्राइब को लांच किया थी यह जो मैं बोल ना हूं स्क्रीम सब्सक्राइब को लांच किया था और अगर हम लोग बात करें इसमें भी 40.70% महिलाओं का ही था प्धान मंत्री जीवन जियोती वीमा यूजना की तहत में लगब 40.70% है इसमें से 58.21% महिलाओं को इसका क्लेम मिला था प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा यूजना का इसका भी डाटा रिलीज किया गया है और प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा यूजना की अगर मोग बात करेंगे यह भी जो है 9 माई 2015 को ही नाच की गई थी यह भी 9 माई 2015 को नाच की गई थी और जो वित्रमंत्राले ने डाटा रिलीज किया है इसके इसके निसार 41.50% महिलाओं का इन्रॉल्मेंट हुआ जिसमें से 61.29% महिलाओं को इन्रॉल्मेंट हुआ और इसमें से जो है क्लेम कितनों को मिला तो 61.29% महिलाओं को क्लेम मिला और यह कौन से उजना की बात हुरी यह बात हुरी प्रधान मंत्री सुरच्छे बीमायों अब बात कर लित्रमंत्री की तो बित्रमंत्री कौन है हमारे अजय भूसन पांडे और अजय भूसन पांडे और अजय भूसन पांडे ने राजियू कुमार को से रूरल बैंकिंग सिस्टम दूरें दिट्वर्स 2020 के दौरान ग्रामिड बैंकिंग प्रणाली के लिए नाबाड ने कितनी राशी प्रदान की और इसका जो अंसर हो जाए है इसका अंसर जाएगा ऑप्शन नमबर सी 4.1.46 लाक करोंड कितना 1.46 लाक करोंड रूपय जो है नाबाड ने रूरल बैंकों के लिए रूरल बैंकिंग सिस्टम के लिए बित्वर्स 2020 में रिलीज किया बात नाबाड की हो रही ही हेटकवाटर मुंबई महारस्टा हो जाएगा और चेर्में डॉक्तर हरस्मार बानवाला हो जाएगी एस पर दे रिपोर्ट टाइटल्ड ट्रेड रिलेटेड इलिशिट फिनेंशिल फ्लो इंग फ्लो इंग डेवलेपिंग कंट्रीस 2008-2017 वाट इस दे अंडियास रांक इन लिश्ट आप इलिशिट फिनेंशिल फ्लो पॉर दे यह 2017 बिकास असील देशों में ब्यापार से संबंदेत अवैद वित्तिय प्रवाह 2008-2017 सिर्शक वाली रिपोर्ट के रुशार 2017 के लिए अवैद वित्तिय प्रवाह की सूची में भारत का स्थान क्या है इस कुशिन के हैंदी में मतलब होगा इसका अंसर जो हो जाएगा ऑप्श इस ने पुलिश की थी यह ने पुलिश की थि तो यह रिपोर्ट जो है यृज बेश्ट तिंग टैंक ग्लोबाल फिनेंसे लिट्री इंटेज में पुलिश किया हुआ था और इस बीपोर्ट में टॉटल 135 डेशने पांटिस किया गया था उसके बार में यह निश निका लि करें किन से इससे अगर भात करें तो इसमें जुथ कही तरह की एक्टिविटी सामिल हो जाती है जैसे कि इंट्रेशनल लेबल पर लिछो की बारे में घलप जानकारी कमाही out to be less I जुआ जिसमे किया जाता है ठीक ना लेकिन ये सारी जू ये रिपोर्ट लेकिन जू बनाएगी थी ये रिपोर्ट जो थी ट्रेड मिस इन्वाइसिंग पर आधा रहे थी इसमघलिंग पे टैक्स इवेफिकेशन पर ठीक ना और जुए अवैद कमाही पर ये रिपोर्ट नह है इलिस्ट्रेट फिनेंशियल प्लो कहते हैं ठीक है चलिए अगला कुश्य देखेंगे विच इंडियन स्टेट हैस लॉंच्ड मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना तु प्रोवाइड इनिगर्सल स्कॉलर्स इंड्रॉल्ड इन गर्रमेंट स्कॉल्स प्रॉ इस अप्सेट लोगों के सामने इसका अंसर हो जायाए जारकंड सरकार ने अभी हाली में अपना बजट पेस्ट किया हुआ था विट्वर्स दोजार वी सिक इस के लिए अपना बजट पेस्ट किया हुआ था 86,370 क्रोंड रुपए का बजट जो जारकंड सरकार ने अभी रस्तुत किया अपने राज जिक लिए ठीक ना जिसमें से जो है उसने 30 क्रोंड रुपए मुख्य मंत्री विशेश चात्रवृत युजना के लिए अवेंटित किये गए और ये बजट जो था जारकंड का जा चात्रवृति युजना के लिए दिया गया था मंत्री विशेश चात्र युजना के लिए 30 क्रोंड रुपए दिया गया गया दिस सुप्रीम कोड है लिफ्टेट दी बैन ओं ट्रेडिंग इन क्रिप्टो करेंसी बाइक कैंसलिंग डिजर्बेंक आफ इंडिया सर्कुलर अटेगी हीSजिएूर रॉट उन संदी टिक्नलाजी शर्व freighter में भारती विखरेंक परिक्रित्थ को रधिकरफ करनेंट में यह लिए गया और जिक्रिया लिए depicts डानकरद करती हैं कि 7します यई ब्लॉक्चेन करती है और अगरोबब बात aptator लेटर था और वियाई का जो अमारा लेटर था और वियाई ने दोजार अठार में एक सर्कुलर जारी करके कहा था कि अर्वियाई दौरा संचालित कोई ब्रेटिटी वर्च्वल करनसी में बिजनस नहीं करेगी क्रिप्टो करनसी जो यह ब्लॉक्चेन पर काम करती है थे ना के इस सर्कुलर जारी के कहा था कि क्रिप्टो करनसी में काम kuरेगी यह नहीं करेगी इस मेरेंगी इस proper बार्कशेंट यंज्यी मेंकर. ग्रामेट बाजार में अपने उत्पादों के बित्रण के लिए किस सहकारी बैंक वे साथ में स्वाजए दाए के विए कि इसकी साथ में पाटनरिसिप्टि थी है ! इसका आंसर अन्सर ऊप्सवत का कोपरेटीव बैंक के साथ में ऐसी में जो है रूरल एरिया में अपने प्रोडक्स के लूंच करने के लिए जो है इसके साथ में साज़ेदारी परिस्ताफचन किया गा और आइसी इस पूडेंशल एसेटमेन क्मपनी जो है इसका हैटवाटर है만रों भॉंब़ी महारास्टॉra में हो जाएगा और सारस्वत क्वाप्रीटीव बैंक इसका ही है इसका ही हैWweed महारास्टा में यह लए इसकी सारसवत कॉपरिटिव बैंक की टैग लाइन कमेंट करके रपाने लिए इसकी टैग लाइन आप लोगों को कमेंट करके रपाने लिए नेम दी पर्सन हो एज रिजैंड दी रिजर बैंक का फिंगे डेपिटी गवर्नर इन दी मंत आफ मार्श ट्विट्टी का नाम बताई जिसने मार्श दोजार वीच में भाग्ति रिजर बैंक के पद से स्तीफा दे दिया अप्सिंस आप लोगों के सामने हैं और इसका जो आ लेकिन यहों ने पहले स्तीफा दे दिया हेल्थ इसूस के करण स्वास्त समस्याओं के करण नंदों 3 जूलाई को रिटार होना उचित नहीं समझा इन्हों ने उससे पहले ही रिजाएं दे दिया और बात यहां पर पर रहूरी है तो मुंबई में हो जाएगा गवर्णर सक सब्सक्राइब बात करेंगे तो ग्रामेड भारत में महिलाओं की सुविदा सुरप्षा और स्वाभिमान पर स्वक्ष भारत मिसंग्रामेड का प्रभाव सिर्षक सिप्रकासित रिपोर्ट के संगठं द्वारा बिल और मेलेंडा गेट्स फॉनडेशन का शाठर में मिलकर जारी किये शेक्वार जो है इंपेक्ट आफ स्वक्ष भारत मिनिसंग ग्रामेर अन कन्विनियंस से अप्टी और सिल्फ रिस्पेक्ट आफ मेरे रुड इंडिया की रिपोर्ट जो है पबिश किये इसका आंसर रहाएगा इसका अंसर रहाएगा उनिसेफ अप्सन नमबर डी युनिसेफ और बिल जो है नए तिल्ली में लांच किया था और इसी दवरान ने युनिसेफ और बिल जेट्स और ये तैयार की रिपोर्ट थी इसको भी जो है उन्सक्रेश किया तो बिमन जाई किया था ठीक़ना और उस रिपोट का क्या था इस रिपोर्ट का नाम ठीको पता कर लिग दोएज़ार वीस इंटीस से लेकर दोँजार चोबीस और पचीस तक जो है सट्षिभारत अभियान का फेसटू चलेगा ठीक चलिए नेक्स्ट कुश्चन में देखिए कि सुझ क्या हो लगया है विच इंडियन इंसिटूट सेंड पैक्ट विद अग्रिक कल्चर एंड प्रोसेश्ट फूर्ड प्रोडक्ट्स एक्स्पोर्ट डेप्लेप्मेंट अथर्डी किस भारती संस्थान में निरियात का साहन में किस्यों का सब्सक्राइब के साथ में एक समझोते पर अस्थाफ्चर किया हुआ है इसका अंसर हो जाएगा और अप्सन नमब्डी हो जाएगा एक्सपोर्ड को बढ़ावा देने के लिए नएनी टेक्निक्स बताएगी, इंफॉर्मेशन बताएगी, इंफॉर्मेशन सेयर करेगी और जो भी IIT दिली के अंदर लैब्स हो गया रहा है उसको भी इसके साथ में APDA के साथ में साजा करेगी और जो हमारा APDA होता है कि Ministry of Commerce and Industry Kinder काम करता है यह पूचा जा सकता है कि APDA जो है कौन सी मंत्राले के अंदर आता है यह Ministry of Commerce and Industry Kinder यह काम करता है अंदर विट सिक्षन आफ banking revolution at 1949 the Ministry of Finance has imposed a moratorium on S bank ठीक ना banking बिनियम अधिनियम नी सुचास कि कि धारा के तहत मित्र मंत्राले ने यह S bank पर रोक लगा दी गए अभी आप लिगों को पता होगा कि S bank पर रोक लगा दी गई थी बीच में पूचा गया है कि banking के नियम की कौन से धारा के तहत में रोक लगा दी थी और यह रोक लगा देने के बाद ने प्रसांत कुमार को जो है banking regulation act 1949 की section 36 ACA के तहत में जो है यह S bank का नया administrator भी बनाया गया था और प्रसांत कुमार को जो एड्मिनिस्ट्रेटर बनाया गया था यह नया इसको कौन से अग्ट के तहत में गया था banking regulation act 1949 के section 36 ACA के तहत में प्रसांत कुमार को नया administrator जो है वो बनाया गया था यह और कितने दिनों के लिए इनको नया बनाया गया था 30 दिस दिनों के लिए इनको जो एन अडिन में अगया था और अगर बात करेंगो यह स्थापना जो है इस्टेबलिसमेंट सार्चार में हुआ था है है इसका मुंबई में है महाराष्टर में और टैग लाइन अगर हम बाद करेंगे तो एक्सपीरियस आवर एक्सपीरियस आवर एक्सपीर्टाइज जो है वो यश्चा से पूछा हुआ है पीछे भी आप लोग इसका अंबस देने की आ रहा है कि RBI की कौन से डेपटी गवर्नर हैं जोनों ने भी हाल में स्तीफा दिया है वो भी आप लोग कमेंट करके बताएंगे दिए इंप्लाई प्रोडेंट फंड अर्गनाजेशन एपी एफ को हाज रिएच्ड दी इंट्रेश्ट रेट अउन एपी एफ ड़ीज़ दिपॉसिट इन नाइटी नाइन्टी तो ट्वेंटी प्रॉन एट वैट प्रॉट परसंटेज करनुचारी विच्डी सेंगतन एप एको ने 2019-2020 के लिए EPF जमा पर ब्याजदर को 8.65 परसंटेज से गटा कर कितना कर दिया गया तो इसका जो आंसर हुजा गया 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 इसका आंसर हुजा गया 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 कितना कब हुआ था इपी एफो की स्थापना बात की जाया था कब हुई थी 1952 में इसकी स्थापना की गई थी ठीक न और जो EPF है कि मिनिस्ट्री आफ लेबर एन मिंप्लाइमेंट के अंडर चाहिता कि स्कीए पंचा आसके कि w better चींपाइट यह काम करता है किसके अप्सक्रावल से मंधियं इसने पूछा गया है कि यह report जो है कौन से organization के द्वारा जारी की गई, इस report को क्यों से organization ने launch किया हुआ, इसका answer हो जाएगा, option number B, UNCTAD, ठीक ना, option number B, इसका answer हो जाएगा, भारत को लगबग 348 million USD का नुक्सान होने वाला, कितना? 348 million USD, इंडिया को लगबग 348 million USD का नुक्सान होने वाला है, और इंडिया जो है, top 20 economies में से है, जिसको सबसे ज़्यादा नुक्सान होगा, और अगर हम लोग बात करेंगे UNCTAD की, इसका headquarter कहाँ पार है, इसका headquarter जेने इसका establishment 1964 में हुआकर 1964 में इसकी स्थापना किया गए थी, संजी नुट्याल को किस बीमा कम्पीन में द्वारा MD और CEO के रूपने फिर से नुक्ति किया गया, अप्शन साब्सक्रमों के सामने इसका अंसर हो जाएगा, अप्शन नमबर है, स्टेट बैंक आफ इंडिया संजी नुट्याल को फिर से MD और CEO के रूप में अप्वाइंट किया हुआ है, और SBI Life के अगर हम लों गट्वाटर की बात करेंगे, तो मुंबई मिसका एट्वाटर हो जाएगा, और 2001 में इसकी स्थापना हो थी, SBI Life Insurance Company की स्थापना 2001 में हुई थी, What is the name of mobile application launched by SBI, for the investors to loss grievance, निवेसकों की सिकायतों के निराकरण के लिए SBI द्वारा सुरूर किये गए, mobile application का नाम बताइए, यह सारे options आप रगूर के सामने हैं, और इसका answer आप रोग देने की कोशिस करी, इसका जो answer हो जाए है, option number C, SBI Scores, SBI नाम से एक mobile application launch किया हुआ है, इसके माध्यम से जो निवेसक होंगे, जो investors होंगे, अपनी सिकायत को SBI तक कर सकते हैं, ठीक ना, और अगर हम लोग बात करेंगे SBI Scores की, तो SBI Scores को हम लोग, SBI Complaints Re-Address System भी कहते हैं, और इसमें जिसके भी against complaint की जाएगी, इस application के माध्यम से, investor जिसके भी against complaint करेंगे, उसक complaint का कोई न कोई resolution, कोई न कोई शमाधान कर देना होगा, ठीक ना, उसने कुछ इस पर reward करके बताना ही होगा, और बात यहां पर SBI क्यों हो रही है, SBI के headquarter Mumbai हो जाएगा, SBI के headquarter Mumbai हो जाएगा, चेर्मान को हो जाएगे SBI के, आजय कुमार त्यागी, ठीक ना, आजय के त्या 2006 to how much percentage in 2020, ठीक ना, सन्युक्त राष्ट्र Global Compact भारत के अध्यन के अनुसार, भारत में महिला स्रमबल की भागेदारी 2006 में, 34-35 से घटकर 2020 में कितने प्रिस्टत हो गई, और इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, 24.8, option नंबर B, option नंबर B, घटकर कितनी हो गई, UNJC ने जो है, 153 देशों में ये सर्वे कराया हुआ था, कितने देशों में, 153, total 153 countries में ये सर्वे कराया गया था, जिसमें ये पाया गया कि भारत में economic gender gap जो है, वो political gap से भी जादा है, और महिला लेवर फोर्स की भागेदारी 2006 में तो 34 प्रिस्त थी, लेकिन 2020 में घट कर 24,8 प्रिस्त हो गई है, ठीक न, और अगर यही महिला, यह भी इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया, कि अगर भारत में यही महिला, इनकी जग भागेदारी हो जाए, इनकी एकनोमी में, इनकी GDP में इनकी भागेदारी हो जाए, तो इंडिया की GDP जो है, वो लगब कहाँ पर हो जाए, इसका हेटकॉर्टर में हो जाएगा, और इसकी स्थापना जो है, 2000 में की गए, विच लाइफ इंस्ट्रेंस कंपनी इस गोई टू प्रोवाइड फुटबॉल कोचिंग तू दी अंडर पूलेज गर्स एजड ट्वेल टू सिच्टीन एर्स अंडर बच बचपन का रक्षा करण कारिकरम के तहत, बारा से सोला वर्स आयू की जिससा दिकार प्राफ्ट लडिकियों को फुटबॉल कोचिंग तुदान करने जा रहे हैं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा, टाटा एया लाइफ इंस्ट्रेंस, इसका आंसर हो जाएगा, टाटा एया आसकर फांडेशन, इन दोनों ने मिलकर यह कोचिंग देने का फैसला किया हुआ है, और इसमें इस कोचिंग से खाइदा क्या होगा, इस से जो है, चैल्ड लेबर, स्कूल ड्रॉप आउट्स, चैल्ड मेरेज, ड्रग एपूज में जो भी केसे होते हैं, उसमें कमी आएग कि अपने आपको रखेंगे किसी ने किसी प्रोड़क्टिव नाम नहीं है, और यहां पर बात हो लहें टाटा एएए की टाटा एए- इसका हेटकवाटर कहाँ पर हो जाएगा, इसका हेटकवाटर मॉंबई में हो जाएगा, खिशना हेटकवाटर हो जाएगा, और इसके MD और CEO रिसी सिर्वास्तों जो है टाटा ए आई के इसके एंबी और CEO हो जाएंगे इसी सिर्वास्तों नेम दी मेट प्रो विच टाइड अब पेटियम टू लांच क्यू आर बेजड मेट्रो टिकेटिंग सिस्टम उस मेट्रो का नाम बताए जिसमें क्यू आधारित मेट्रो ट करने के लिए प्रेटियम पे साथ में एक संब्लोते पर अस्ताचर किया है दी यूनियन कॉमर्स मिनिस्ट्री एपूर्टी प्रोजल आफ टीचेस और डीएलएफ के प्रस्तावों को मजूरी दी अप्संस आप लोगों के सामने है इसका आंसर होगा अप्सं नमगरी हरिया प्रदेश यूनियन मिनिश्ट्री आफ पॉमर्स ने हरियाना उप्र प्रदेश में इकनोमिक जोन बनाने के लिए आदेश दिया है और यह स्पिसल एकनोमिक जोन जोन है यह टीचेस और डीएलेफ के द्वारा बनाये जाएंगे और इंफॉर्मिशन के सेक्टर में आई ट दो इकोनोमिक जोन बनाये गना जださい टीचेस के चेर्मैंन के बात करेंगे यह टीचेस के चैर्मैन है और बात करेंगे-घ Finnish बैलेफ की डेले हैंन एंद्ञ्डरी इन luncheon और इसका headquarter काहा है काहा है ग्रुघ इसका Headquarter Guru Gram में में है ठीक ना Guru Gram में जो है DLF का Headquarter और DLF की chairman कँवन ऊसलपाल सिंग चलिए अगला kıushion देखींगी क्या कहई रहा है दे बूक Chronicles OutChange Champions is based on which scheme उस तक Chronicles Of Change चेंपियंस की सुजना पर अधारित है, और इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर हो जाएगा, और बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, यह कुछ तक का अधारित है, और मिनिश्टर आफ वोमेन एंड चैल्ड डेबलेप्मेंट स्मिती इरानी ने नए दिल्ली में इस बुक को और इस बुक में बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, यह जना के लिए किये गए 25 इनुवेटिव इनिशियेटिव के बारे में बताया गया, ठीक है ना, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, इस स्कीम से पर हम लोग बात करेंगे, तो प्रधार मंतिर नरेंद्र मोदी ने 22 बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ इस स्कीम जो है, 22 जनुवरी 2015 को तौन हरी अट्वियाना के पानी पत में इसको लांच किया गया था, और यह पुस्तक जो है, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ पर आधा जेते हैं. As per draft Yes Bank Reconstruction Scheme 2020 RBI wants to alter the authorized capital of new constituted bank to. Yes Bank Reconstruction Scheme 2020 के मसाधवी के नुशार RBI next negotiated bank की अधिकरिक कुंजी को कितने में बदलना चाहता है कितनी करना चाहता है ठीक ना और इसका जो अंसर हो जाएगा option number D 5000 पाँच हजार क्रॉंड जो है नई authorized capital होगी Yes Bank की. As per the 10th FIKKI IBA Banker Surveys July December 2019 which of the following sectors registered high non-performing assets. 10th FIKKI IBA Banker Survection July December 2019 के अनुशार निम्न में से कौन सा छेत्र उच्च गयर निस्पादित आस्तियों NPO को पंजेकरिप करता है इसका हंदी में मतलब हो जाएगा वैसे लग नहीं रहा है कि हंदी समझ में आगे आप लों को हंदी से अच्छा तो इंग्लिस समझ में आ जाएगी ठीक ना तो आप लोगो इसका अंसर बताइए इसका आंसर हो जाएगा इसका आंसर नमबर डी इंफरिस्ट्रक्चर इंफरिस्ट्रक्चर सेक्टर इसमें जूँवह सबसे ज्यादा एंप्ीे एंप्य आया हुआ यह प्राप्त हुआ है और यह कौन सा सर थयले अनत्फ धसरुटों सा सदिक रिखना और सबसूर शर्वे के बारे में यह थोड़ा 많이 करते हैं अर घुन से एंपर जो है किए और जॉछेशा चीक्षियो नहीं की फिरेंटर से बैंकों को profit हो रहा है यह सारी चीज़ें उसमें पता चलती है इस survey में ठीक ना और इस survey का time जो है जो है जो अभी ये survey हुआ जुलाई से दिसमबर के बीच के लिए लीग जुलाई से दिसमबर 2019 के लिए survey किया गया था और इस survey में total 18 इस सर्वे में अधार बैंकों को सामिल किया गया था ठीक न? और यह सबसे ज़धा NPA अधार इंफ्रस्ट्रक्टर सेक्टर में हुआ है ठीक ना और यहां पर बात हुई थी फिक्की और आई बी एक फिक्की और आई बी एक फिक्की का इस्टेबिस्मेंट यह अगर हम लोग बात करेंगे अगर हम लोग फिक्की की बारे में चीज़ें जानते हैं तो फिक्की की अस्थाफना कब हो थी 1927 फिक्की की स्थाफना हो थी फिक्की का स्रेव प्रेशेडेंट को हो ने पर तुमार में संगीता रेड़ी जो है यह यह फिक्की की इसका हैटकवाटर कहा पर आए एक हैटकवाटर मुंभई महारास्ट्वा में और अगर बाद को नियुदिए उपना रजनीश कुमार और रजनीश कुमार है आइबी ये की चेर में है ठीक तो ये थोड़ा से कुश्चिन के बारे में था और इसका जो अंसर हो जाएगा इस आंसर हो जाएगा इंफ्रस्रेक्टर सेक्टर में सबसे ज़्यादा एंपी हुआ और टॉल एंपी में 39% की कमी आई इस सर्वे के इंसा विशू जुलाई से द अब्वेक आफ कोरुना वाइरस मोडीज ने कोरुना वाइरस की प्रपोग की करण वर्स 2020 के लिए भारत की विकास के अनुमानों में पांच दसंदू चार प्रस्टस से गटा कर कितने कमी कर दी गई इसकी पूंचा गया और आपसे साफ लोगों के सामने है इसका अंसर हो जा प्रफिटी इसका अंसर हो जाए जैकमा जैकमा यह है चैनीज कंपनी अलिबाबा के ओनर है इनको जो है इस्या का सबसे रिचस्ट परसंद का वाड्ड मिला हुआ मतलब इस इस इंडेक्स के अंसर एस्या के सबसे परसंद बन गया है और अकर हम लोग बात करेंगे मुक्य स सम्मानी जो है एस्या में दूसरे नंबर पर है यह दूसरे नंबर पर है इस रिपोड के उसा और जैकमा जो है पहले नंबर पर है चलिए अगला कुछिन देखेंगे फिर्स्ट एवर आइपसी फरस्ट बैंक के पहले राजदूग के रूट में किश्य नियुक्त किया गय इस बैंक लिए इस बैंक लिए कि इस बैंक पुरु तरीके से बंद लगा दिया गया था उसके बोर्ड आफ डिर्क्टर्स को बंद कर दिया गया था ठीक ना उसके बाद ने अभी सब्रक्टिया आज़े हैं आर्भी ने जो एस बैंक के लिए रिकन्स्ट्रक्षन इस्कीम लाई है और उसमें एस ब्याई कितना पैसा निवेस करने जा रहा है यह इस कोश्यन में पूच्छा गया है तो एस बिया जो है बहतर हयार पचास करोंड रुपए निवेस करने की म का 725 करोन एक्विटी शेयर खरीदेगा यस्बी आई यस बैंक का 725 करोन एक्विटी शेयर खरीदेगा जिसमें से की प्रतेक्स शेयर का दान 10 रुपए होगा 10 रुपए का एक शेयर होगा और टोटल जो है 725 एक्विटी शेयर खरीदेगा यस बैंक में बागता 25,250 करोन रुपए जो है जो भी इस करेगा ठीक ना और इस स्कीम के तहप में यस बी आई अगले तीन सालों तक में अपनी होल्डिंग जो है यस बैंक में 26 प्रत्षा से कम नहीं कर सकती है यहनिकि यस बी आई अपनी हो की बात हो रही है और FBI की बात हुए जोनों का हैक्वार्टर कहाँ पर है आप लोग कमेंट करके बताएंगे ठीक ना और इनके चैर्मन और को होन है यह अप दो कमेंट करके बताएंगे नेक्स कुश्यन देखेंगे कि क्या वोला गया है उन सेंट्रल गौर्डड आफ और ऊप्शन आप लोगों के सामने है इसका जो अंसर हो जाएगा देवासीस पांडा, ओप्शन नंबर-ए देवासीस पांडा को भारत सरकार की ओर से अरविया के स्ट्रल गूर्ड में नौमित किया गया है उसके लिए नॉमिनेट इनको किया गया है और देवासीस पांडा क के आई एस अधिकारी हैं यूपी काडर के आई एस ऑफिसर है ठीक ना और इनको जो है आरवी आई के सिंट्रल बोर्ड में गवर्मेंट आफ इंडिया की तरफ से मुमिनेट किया गया है ठीलिए नेक्स्ट कुश्चन देखें एस पर दिक गवर्मेंट आफ इंडिया जाटा की खर्च की गई अप्सिंस आपनों के सामने है ठीक ना 2017 से 2020 के बीच में मने देगा के तहरत में कितनी रासी खर्च की गई है इसके पूशा गया है और इसका आंसर हो जाएग वान पॉइंट लाइक करोन रुपीज ऑप्सिन नमबर ए ऑप्सिन नमबर ए वान पॉइंट त्री लाइक करोन जो है इतने रुपए जो है इसमें खर्च किये गए जबकि अगर हम लोग 2011 से 2011 से 2014 के बीच की बात करेंगे इसमें जो है टोटल 22,483 करोन रुपए खर्च किये गए थे से 2014 के बीच में 29,483 करोन रुपए खर्च किये गए और 2017 से 2020 के बीच में 1.8 लाख पर रुपए खर्च किये गए ठीक है लगबख दुगना हो गया है 2011-14 वाला जो टेनियोर था उससे दोजार सत्वा और बीस के बीच में लबब दूगुना खर्च किसमें किया गया है और यहां पर बात हो रही है कि मात्मा यह कब दोजना कब लागू की गए तो पत्चीस ऑगं़ी tür पत्चीसज़ हंना 15ί इस उजना को लांच किया गया था और इस उजना के तहत में प्रतेक फिननैंसियाल एहर में लोगों को सो दिन का कांड देने की घारंटी ओ packing जो भी लोग मने देगा किते हैं तक ने आपको इन्रोल कराएंगे उनको एक फिनेंसियल एर में कम से कम सो दिन काम देने की गारंटी यह यह उजना लेती है ठीक नहीं और यह 25 अगस 2005 को लांच की लिए नेक्स्ट कुश्चन देखेंगे क्या कहा रहा है रिवाइस इक्स्प कर दिया गया कर दिया है रिवाय ने इसने पूंचा गया और इसका जो आणसर हो जया है को ऑप्सन नमबर यह 25 अचालेस प्रत्सट से घठा कर ये 25 अर दिखिए और अर्ब याई ने अर्बन पॉप्रव्टिक्स बैंक्स कर दिए कर वैइस किया है सिंगल बारोवर्स की ल जैसा कि इस प्रस्न में पूछा गया है यह देखे ग्रूप आफ बारोवर्स का जो है 40 परसंट से कम करके 25 परसंट तक कर दिया गया और और अर्बियाई ने अर्बन कोपियोटिस बैंक्स के लिए प्राइटी सेक्टर लेंडिंग के टारगेट को भी बढ़ा कर 75 परसंट कर देखे घृग क्षकेंगे अब माजा धुक्राथ ही विडियो एक लेडियुक्य इसका झोट समय को जाएं यंडिया जो है स्विदेश यह प्र योग़्यी ने दे निलियों ऐसमें रहा है अभी हाली में बेडियो कउन्ट सेंगी जरी अथ व्यक्तिक प्रचों प्रचों के लिए वीडियो कॉंफ्रेंसिंग के जरी है सारक देशों की एक बैटा पुए थी जिसमें से कि ये मोदी ने सारक देशों के लिए COVID-19 emergency fund बनाने की कोशणा की और खुद 10 million HD इसमें तुरण का तुरण सही होग दिया ठीक ना और बात करेंगे अगर हम लोग बात करेंगे इसका हेटक्वाटर कहां पर है सार्क देशों का हेटक्वाटर काट मांडू काट मांडू सार्क देशों का हेटक्वाटर कार्ट मांडू नेपाल में है और सार्क देशों में स्थापना कव हुई थी सार्क का स्थापना कव हुई इसकी establishment जो है 8 December 1985 8 December 1985 सार्क समुह क धस्ता अर तेशों में number of पाकिस्तान और स्विलांटा तिक ना यह आठ देश हैं सार्ग देशु प्यांपरकर इसका हेड़क्वार्टर काटमांडू निपाल में और इसकी स्थाफना जो है आठ दिसंबर 1985 को हुई थी चलिए next question देखेंगे विच e-commerce company partnered with Agion life insurance company to sell quick access life insurance policies किस e-commerce company में quick access life insurance policy बेचने के लिए Agion life insurance company के साथ में साज़ेदारी किये और options आपके सामने दिएगे इसका आंसर जो हो जाएगा option number 3 Flipkart में Agion life insurance company के साथ में insurance policy को बेचने के लिए पार्टनर्शिक में साज़ेदारी किये और यह policy जो है click card के customers जो भी click card के customer 18-15 साल के बीच में 18-65 यह इंको यह policy दी जाएगे उनके लिए policy है और इसमें जो है एक लाख रुपई से 10 लाख रुपई तक की policy रहेगी एक लाख रुपई से दस लाख रुपई तक की policy इसमें दी जाएगी चलिए next question देखते है इसका प्रिस्त कर गिया गया है और इसका जो आशर हो जाएगा बारा प्रिस्त से बढ़ा कर अथारा प्रिस्त कर गिया गया है और यह कौन से बैठा कुई थी तालीस हुई थी थी ती नई दिल्ली में आयुजित की लिए तिक ना नई दिल्ली में इसको आयुजिन किया गया था फिनेंस मनिश्टर निर्मला सीता रमण ने इसकी अधिस्ता की थी और इसमें मोबाईल फोन पर ज्यस्ति को जोबारा प्र इसी पर इसकी बात हो रही है कहां पर इस्तित है तो यह जो है वहाती में यह री आवि है और आंसर क्या हो जाया एगा इसका आंसर हो एक साथ क्रूल इंडिया लिमिट्ट छेथ्ट असना मैंनलस आरि इंडिया लिमिन्टे देक्राइव के साथ में धूल इस एगरेमेंट किया हूए ठीक नल अर यह नो आघ्षएनरी जुल ये बुहाटे में स्थियर है तिक नेक्ट देखेंगे एस पर आर्बिया इस नियु गैडनाइस वाट इस दे मिनिमम नेट वर्थ रिक्वाइड फॉर इस इंटिटी इस टू बी सेट अप एस दी पेमेंट एग्रिग्रेटर्स आर्बियाई के नए दिसान दिसों के इनुसा चेहेंगा है उसके लिए कितनी निंतम नेट वर्थ होना चाहिए इस कुशिन में पूशा गया है और इसका जो आंसर जाएगा 15 क्रोंड और अप्शन नमबर ये 15 क्रोन तो अभी RBI ने एक नए गाड़ डाइन जालू की है जिसके अनुसार minimum capital requirement की अगर बात करेंगे उसको 100 क्रोन रुपए से कम करके 15 क्रोन कर दिया गया पहले ये जो है minimum net worth उसकी 100 क्रोन रुपए होनी चाहिए लेकिन अब इसको गटा दिया गया है और वेन इसको घटाकर 15 क्रोन कर दिया और यहां पर एक तखमी जो रहा है पेमेंट एग्रिग्रेटर पेमेंट एग्रिग्रेटर के ओता थोड़ा से इसके बारे में भी जा लेते हैं ये पेमें इसके बिहाब पर ये पेमेंट करती है और उसके बाद में उसी कंपनी के अकाउंट में फिर जो है उसके पेमेंट को ट्रांसर कर देती है आसान भासा में समझे तो हम लोग जिससे पैसा ले लेता है हमसे पैसा लेने के बाद में जिसको पेमेंट देना होता है जिस भी एक कारा कर आप लोग देखें, e-commerce कंपनियां होते हैं, जिससे CCA Venue को आप लोगों ने नाम सुना होगा, हम लोगों को देखो कोई payment जिससे करने ही थे, कोई सामान हम लोग परचेश करते हैं, ठीकिना, वहां पर क्या होता है, कि हम लोग जो पेमेंट करते हैं, तो CCA Venue की थो प पेमेंट जो होगी हमारे एकाउंट से CCA Venue को जाएगी और CCA Venue जो है, उस payment को हम लोग जिससे सामान परचेश के रहे हैं, उसके अकाउंट में ले जाएगी, तो इनी कंपनी को हम लोग payment अग्रेटर का काम करते हैं, जो बायर और सेलर के बीच में payment को सुचारू रूप से बनाया रखने के लिए मद्रेष्थ का काम करते हैं। मेडियाटर का काम करते हैं जो पेइमेंट एग्रीगेटर्स होते हैं। और CCW NME हो गया, बिल्डिस्क हो गया, Pana Tm हो गया, Pana Tm हो गया, है तो पेमेंट अग्रेटर का लाइसे से ले सकता है ठीक चुले नेक्स्ट पूशिन जखते हैं अर्बियाई आज ओपेंड ए सिक्समंथ डॉलर स्वेप बिल्डो बिदी इंक्यूजन आफ रूपीज हाव मच थो लांग टर्म रेपो ऑपरेशन लांग टर्म रेपो ऑपरे कितना हो जाएगा एक लाख करोन रुपए इसका अंसर हो जाएगा कोविड-19 के कारण फिनेंसियल मार्केट में ग्लोबली बहुत ही ज्यादा इनिस्टेविलिटी आए हुई है बहुत ज्यादा उथल उथल है ग्लोबल मार्केट में जिसके कारण जो यह GDP कम होने के आसार है और आप लोगोंने देखा भी होगा कि बहुत सारी जो प्रेडिट रेटिंग कंपनीज है उन्होंने GDP प्रेटिक्शन कम कर दिया है सभी देशों पर इसा नहीं के सिर्फ इंडिया सभी देशों पर इनी सब के चलते आर्वियाई ने छे महिनों के लिए डॉलर से बिंड पार्केट में लिक्टुडिटी को बूस्ट करने के लिए एक लाग रुपे इंजेक्ट भी किया है ठीक चलिए नेक्स्ट कुश्चन देखिए नेम दी पब्लिक सेक्टर बैंक आफ इंडिया विच एज एक्क्वाइड सिक्स पॉइंट तु फाइफ परसेंटेज आफ इ इंडिया ऑप्शन नमबरी इस्टेट देंक ओ इंडिया ठीक चलिए नेक्स देखते हैं वाट इस दा एप्रूव्ड फंड अंडर प्रधान मंत्री आवास यूजना अर्बन एस पर दी यूनियन मिनिस्ट्री आफ ऑउजिंग अर्बन अफेर्स के इंडरी आवास और सहर प्रधान मंत्री आवास यूजना सहरी के तहत च्छे दिये गाए इतने एप्रूप किया गया ठीक ना यूजिन मिनिस्ट्र आफ ऑउजिंग अर्बन अफेर्स हरदीप सिंग पूरी है ध्यार रखना इसके मिनिस्ट्र भी पूंचे जा सकते हैं तो हरदीप सिंग पूरी ह यह जो है उनिनिन इनट्र आफ एर्स है और इन्हों इनिक अनुसार प्रधान मंत्री आवास यूजना के लिए अब तक 6.6.6.6 लेक्स पर रुपए का अमट जो है दिया जा चुका है ठीक चलिए अगला देखते हैं विच इंडियन कंपनी गाट एन एक्स्टिंशन आफ टि वेलिटी ऐफ अफ फ्रइशां पर जीटिंग ओन ऑप्रेट आडट लेबल एतिय एँ स्टिंशन तर्ंटी कर्ष Church अवेज़ की दाखकत थोह debating क् करने के लिए और संचालित करने सब्सक्राइब करने और अपरेट करने के लिए RBI ने 31 मार्च 2021 तक इसकी बढ़ा दिए ठीक ना 31 मार्च 2022 यह वैलिडिटी भी पूंची जा सकते कि कब तक इसकी बढ़ाई गए कि यह डेड़ भी आप लोग ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन की फ्रेमिंग भी आप लोगों करना चाहिए लोगा है इसके तहप में अगले तीन सालों तक हर साल एक हजार एटियम लगाना है इसको, अगले 3 सालों तक हर साल 1000 ATM यानि कि अगले 3 सालों में टोटल 3 हजार white level ATM वक करांगे लिम्टेट को लगाना होगा क्योंकि अरब्यानि इसको जो है लाइसंस भी दे दिया renewal भी कर दिया इसकी policy और यह जो ATM से लगेंगे कि सम्पात में लगेंगए इसको 1 mm एख लगाए जाएंगे वो एक परसंट जो है एक अर्बन में लग जाएगा दो जो हो जाएगा और तीसरे क्या हो जाएगा रूरल एरिया में रूरल एरिया में यहाँ सब्सक्राइब बात करेंगे क्या होता है यह वो एटियम होते हैं जो किसी भी नॉन बैंक के नहीं होते हैं बैंक इनकों नहीं लगाता है किसी दूसरी कंपनी द्वारा यह लगाया जाते हैं और यह काम बैंकों के लिए ही करते हैं बैंकों की तरफ से ग्रहाकों को आम्स ऐसंआब करते हैं लेकिन बैंक क्व् तो इसका जो अंसर हो जाएगा इसका अंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबर बी वक्रांगी लिम्टेटी जो है बढ़ा कर एक अत्य स्मार्ट दोजा एकर सी किस्टक कर दी गई है अब इसको अगले तीन सालों तक में एक एक हजार एतिम हर साल लगाने हों जो वाइट लेवल ए इसका जो है कि आंथ द सद्सक्राइगे के लिए अपने ग्राकों को वीजा वर्चुल डेविट कार्ट जारी करने जा रहा है अप्शन साफ्वों भी सामने है तो इसका जो अंसर हो जाए है इसका अंसर नमबर ए पेटियम पेमेंट बैंक पेटियम पेमेंट बैंक जो है अपने ग्रहाकों को वीजा वर्च्टल डेविट कार्ड जो लॉंच करने जा रहा है 2020 21 के दौरान 10 million नए digital debit card launch करने की उजणा है पेटियम की उजणा है कि 2020 21 के दौरान 2021 के दौरान 10 लाख 10 लाख नए digital debit card जो है लाँच किये जाए और इससे पहले भी RVA जो था यह इससे पहले भी जो था पेटियम यह रूपे debit card लाँच कर चुका है पहले पेटियम ने रूपए debit card launch किया था टुनल पेटियम बीजा वर्चुल डेबिट राउन्च करना आ और 2022 21 के दोरॉरा दस लाथ card लांच करने की यूजन है ठीक ना और इस visa वर्चुल डेविट card से जो है international transaction भी किया जा सकेंगे ठिक जिन subconscious देखते हैं विछ प्राइबेट सेक्टर बैंक इंटर इंट्र लाइट इंसोरेंस कंपनी टु रोल आउट इंसरेंस प्लांस कवरिंग कोविड कि सुनेजी छेत्र के बैंक ने COVID-19 को कवर करने वाली बीमा युजनाव को पूरा करने के लिए भारती एक्षा बीमा कंपनी के साथ ने स्वाज़ेदारी के सामने है ठीक ना कौन से प्राइबेट बैंक ने COVID-19 प्लांस को बेचने के लिए भारती एक्षा लाइफ इंस्वरे वह संगापुर डिवयेस बैंक का पूरा नाम क्या हो जाएगा डेपलेप्मेंट बैंक ऑफ सिंगापुर बैंक की सब सिग्यूरी भी है और इसे जो है इस प्लान के तहित में अगर कोई भी डिवीस कस्टमर कोरोना के कारण 10 दिनों तक हस्पितिलाइज होता है उसे फांस जार रुपय का पर दे इंसुरेंस दिया जाएगा और यह इंसुरेंस जो है 30 दिनों के लिए दिया जाएगा टोटल 30 दिनों के लिए 5000 रुबीज पर दे पर दे का इंसुरेंस डीएस बैंक की तरफ से दिया जाएगा और यहां पर बात हो रही है डीएस बैंक की डीएस बैंक का हेड़कॉर्टर इंडिया में कहां पर क्योंकि सिंगापूर बेश्ट बैंक है और इंडिया में जो इसका हेड़कॉर्टर है इंडिया में इसका हेड चाहली में में और सिच्ट deform भारत की में प्रदीश ने आइश्मान भारत योजना के तहत पांच लाख रुपए के मुफ्ट स्वास्त दीमा की गोश्णा की है तो आप्सिन साफ लोगों के सामने और इसका जो आंसर उड़ा है कि जम्भू एंकास्मीर ऑप्सन नंबर सी जम्भू एंकास्मीर ने जो है आइश्मान भारत पधार मंत्री जन आरोग योजना के तहत नहीं जोश्वा की गई है और जम्भू कस्मीर के मैं अगर में नोग बात करेंगे यह बिंटर के केपिटल है और यहां के गवर्नर ग्रीशन मुल्म हो जाएंगे चलिए नेक्स्ट देखेंगे हुई इस दे हैड आप दी एड मेंबर फिनेंस कमेटी कांसिट्यूटेट बाइवी फिनेंस कमेटिशन तु रिब्यू दी फिस्कल कॉंसलिडेशन रोड मेब आप दी सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट राज और केंद सरकार के राज कुसी समाकेशन की नक्षे के समिक्षा करने के लिए वित आयोग द्वारा गठित आठ सदस्य वित समित का प्रमुप कौन होता है कौन है और इसका जो अंसर हो नंद किसोर जीहें और इन्हें ही जो है इसके मेंटी का हैड बनाया गया है ठीक है चलिए एगला कुशन देखें कि क्या बोला गया इसमें एक स्पिस्ट्रेंस वालंबन एक्स्प्रेस की सजित्तिय संस्थान द्वारा शुरू की गए हैं अपसंस आप लोगों के सामने है इनके सबके हैड काटर आप लोगों को परता होना चाहिए नहीं पता हो पता करिए अप लोगों सब कर दो करना है और यह जो ट्रेन है यह लगों से चलाई जाएगी कब चलाई जाएगी पांच जून दोजार बीज़गी अभी तक की planning के अमसार 5 June 2020 को ये train लखनों से चलाना है अगर कोरोना के वज़े से lockdown खतम हुआ तो आगे की क्या planning को ये नहीं पतल लेकिन अभी तक की जो current affairs अभी तक की जो news है उसके हिसाब से इसको 5 June 2020 को लखनों से चलाना है और यह train जो है 15 दिनों तक के लिए चलाई जाए 15 days के लिए चलाई जाएगी और 11 cities में यह जाएगी किकना 11 cities में जाएगी और लगबक 7000 km की जर्नी करेगी लगबक 7000 km की जर्नी करेगी और इस दौरान यह जो है 20 से लेकर 35 साल के जो युवाओं है जो एंक्स्टर है 20 से लेकर 35 साल तक के उनके वीच में entrepreneurship की पढ़ावा द और इसका मुख्य देश जो है पनान मंत्री निरेंदर मोधी का जो सपना है 5 trillion economic इंडिया को 5 trillion economic बनाना उसी की information उसी के बारे में लोगों को सुचना देना है और पनान मंत्री मोधी ने जो लक्ष रखा है 5 trillion economy का वो कब के लिए रखा हुआ कोश्य ने भी बन किया सकता है कि प्रान मंत्री ने 5 trillion economy एचीव करने के लिए कब तक का लक्ष रख्या है 2024 से लेकर 2025 2025 के बीच में इंडिया को 5 trillion economy बनाने का लक्ष नहीं रखता है सुडवी के हेटक्वाटर मैंने बता दिया था लखनो में है सुडवी के चेर्मेन आप लोग कमेंट करके बता ये महीं बता रहा हूं सुडवी के चेर्में कौन गया नहीं मुहम्मद मुस्तफा मुहम्मद मुस्तफा जो है सुडवी के चेर्मन लेकिन इनके सब के बागी कि आपको एटपाटर आपको बता होना चाहिए चलिए अगला कुश्यन देते हैं क्या वोला गया इसमें नेम्दी नॉन लाइफ इंस्ट्रेंस कंपनी विच इंप्रोडूज्ट ए वन येर लाउंग इसका अंसर हो जाएगा और इसके तहट में 13-75 सार के लोगों को इंस्ट्रेंस कपर दिया जाएगा एक सोंचास रुपहे के प्रीमियम पर जो है 140 रुपे के क्रीमियम पर जो है यह इंसुरेंस कवर दिया जायागा ठीक ना और यह इसका अंसर हो जायागा ठीक चलिए नेक्स्ट देखेंगे फिच रेटिंग इंट्स ग्लोबल एकोनॉमिक आउटलुक फिच रेटिंग ने अपने ग्लोबल एकोनॉमिक आउटलुक 2020 ने एक रिपोर्ट की उसके अनुसार बित्वर्स 2021 के लिए भारत के विकास के अनुमान को गटा कर कितना कर दिया गया इसमें पूचा गया है तो गटा कर 5.1 परसंट कर दिया गया और पहले यह जो था 5.6 परसंट पहले फिच ने जो है इंडिया की जीडिप 5.6 परसंट की थी और बाद में जब यह कोविट की वज़े से कोरोना की वज़े से बहुत सारे उतल पुतल हो गया मार्केट में बहुत ज़्यदा दिक्कतें आ गई है ठीक ना उस वज़े से ज है इसका होड़ कोटर नियुएर युएसे में है नियुएर क्रिसे में इसका है ठीक चलिए अगला देखने हो फॉलोइंग है इस बीन अपॉइंटेड डिरेक्टर इन एस बैंक बोर्ड बाई आर्बियाई फॉर दी पीरिड आप टू यह बिद इफेक्ट फ्रॉम 26 अच दोजार बीच से दो वर्स की अवद के लिए अरभी आई द्वारा यहस बैंक बोर्ड में अतरित इंद्रजिसक के रूप में नियुप्सिंस आफ लोगों के सामने है ठीक ना अप्सिंस आफ लोगों के सामने है रामा सुब्रमन्ययम गांदी अनंत नरायन इन दोनों को जो है यह बैंक की बोर्ड में डारेक्टर की रूपने अगले दो सालों के लिए एर्बिये द्वारा नियुक्त किया गया है इसका अंसर हो जाएगा इसका अंसर हो जाएगा इसका अंसर हो जाएगा चन नहीं तमिल नाडू अप्सिन नमबर के मुख्याले दिमील नडू में इसके कदना है कि स्टेट का स्टवाइवारटर का पर है इसके को धंचे पड़ना इसमें कुछ ओर विधान सी देखना होता ने इस क्वेशन से में एक information ये भी मिलती है कि Star Health ने और एलाइड इंसुरेंस ने दोनों ने मिलकर टाइब करके एक health policy जो है insurance policy launch किये तो क्वेशन ये भी बनके आ सकता था कि Star novel coronavirus insurance policy कोन सी दो कंपनियों ने मिलकर launch किया है उस case में जो है इसका answer हमारा क्या हो जाता है इस्टार हेल्थ अंडेलाइड इंसुरेंस ठीक ना तो कुश्ण के फ्रेमिंग क्यों पर च्क्रिकिक डिपेंड करते हैं क्वेश्ण को स्रिफ पढ़के निकल नहीं जाना होता है क्वेश्ण को ध्याँ से पढ़ना चीक कई बार काफी सारे इन्फरमिशन को क्वेश्ण से मिलती है तो यहां पर क्वेश्ण यहीं फ्रेम हो सकता है कि जैसा अब यह आपको बताया है तीसलिए आप लोग क्वेश्ण को ध्यान से पढ़ा कि यह अगला क्वेश्ण देखिए हैं इस देखिए अपने दिसान देशों को मजबूत करने के लिए आई आई आड़िए गटित सोला सदस्ची पैनल का प्रमुख कौन है तो इसका जो आशर हो जाएगा प्रवीन कुटुमबे अप्सन नमबर यह आई आई आड़िए ने जो एक सोला लोगों का एक पैनल बनाय हुआ हुआ है जो कि corporate governance के बारे में उसको मजबूत करने के लिए guideline बनाएंगी ठीक ना उसके बारे में जो आपने सुझाव प्रस्तुप करेंगे उसके बारे में डाटा कलेट करेंगे उसके बारे में विससर्च करके रिपोर्ट मनाएंगे ठीक है और उस पैनल का हैड़ क सेबी सेबी लिए गया है ऐसा नहीं कि सारे आई अर्डी और विए दोनों से लोगों को लिया गया दोनों लोगों से लोगों को मिला कर यह 16 नोगों को पैनल बनाया गया है जिसके एड़ प्रबेंट की कुटम बेजी है और यहां पर बात आई आई-डी-आई की हो रही है हएद्राबाद तिलंगाना में कि दिने के दिना हेडराबाद तिलंगाना में इसका है और चेर्मैन की आगल मिल्ग कारेंगे तो चैर्मैन इसका को वह हैं हब सुभास सी सुभास की कुंटानियान जो है that you know I RDI ऑव नगगे देखेंङए वाट इस दे अडी आस टुन्टी सिक्थ एडिशन ऑफ एकोनॉमिक प्रीडियम इंडेक्स 2020 रिलीजड बाइधी हेरिटेश फॉंडेशन द्वारा जारी आर्थिक सुचकांट गोजार वीस के च्विसमें संसत्रण में भारत की रैंकिंग क्या ठीक ना तो यह कौन सेडिशन है रैंकिंग का यह एक अमेरिकन रिसर्च एंड एजुकेशनल इंस्सीट्यूट है इसका हेटक्वार्टर वासंग्टन डीसी वेस्से में है ठीक है और यह जो रिपोर्ट की टोटल 186 देशों में यह रिपोर्ट पबिस की गई इस में टोटल 186 कंट्रीज ने पाटिसिपेट किया एक सो च्यासी लोगों को मिला कर यह सुचुकांक जारी किया एक सो च्यासी लोगों को सर्वे किया गया सिंगापूर ने इसमें टॉप किया हुआ है सिंगापूर की रैंकिंग पास्ट है इंडिया की रैंकिंग एक सो बीस हुई है और अगर हम लोग बात करेंगे एस यह बैल रिएस्ट दैसों में से इंडिया की रेंकिंग एक्षी देसों में इंडिया की रहं कुंतु तो लिए नेक्स्ट कुर्शन लेक्ते हैं, the RBI has extended the regulatory restriction on PMC bank till June of 22nd, 2020. Under which sanction of the Banking Revolution Act, 1949, the restrictions were imposed on PMC bank? RBI ने PMC bank पर विनियामत प्रतिबंद को 22 June 2020 तक बढ़ा दिया गया है, question यहां से यह भी बन के आ सकता था कि RBI ने PMC bank पर जो है कब तक के लिए restriction पढ़ा दी गई है, तो इस case में आप लोगों की याद होनी चाहिए, मैंने आपसे पहले भी बता है, तक फिर से पता रहा हूं कि question के framing के उपर चीशन को पढ़के उसे प्राप्शन देख के लिए चला जाना चाहिए, इसने पूछा गया है कि banking इनियम अधिने banking regulation act 1949 की कि सधारा के तहत PMC bank पर प्रतिबंद लगाया गया था, जो PMC bank के तहत में प्रतिबंद लगाया गया था और अभी PMC bank पर प्रतिबंद लगाया गया था, और अभी PMC bank पर restriction बढ़ा कर 22 June 2020 तक कर दिया गया ठीक ना, और इसके साथ ने PMC bank के board of directors को PMC bank के management को इसको भंवे कर दिया गया, और एक्स RBI official J.B.Horia, नाम सुनिए इनका प्रोग लिखी द्यान से, J.B.Horia, यह एक्स RBI official है, पहले RBI में काम करते थे, इनको जो है, PMC bank का नया administrator बनाया है, ठीक, चलिए, next question देखेंगे, which bank has launched the prepaid card in casu, किस bank ने prepaid card in casu launch किया है, options आप लोगों के सामने है, ठीक ना, और इन सभी banks के headquarters और tagline, आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक ना, headquarters और tagline आप लोगों को पता होनी चाहिए, और tagline, tagline अगर मैं बात करेंगे, तिसकी tagline हो जाएगी smart way to bank, smart way to bank जो है, करूर वैसे bank की tagline हो जाएगी, और in casu यहाँ पर यूज हुआ है, in casu, in casu का मतलब Tamil में क्या होता है, my cash, tamil में इसका मतलब होता है, my cash, ठीक ना, करूर वैसे bank ने जो है, prepared card जो है in casu launch किया हुआ है, केंदर सरकार की digital India initiative प्रमोट करने के लिए इस bank ने इंडिया का पहला prepared wallet card in casu launch किया हुआ है, यह question इसलिए भी मातपूर हो जाता है, क्योंकि यह इंडिया का पहला prepared wallet card है, पहला prepared wallet card है, इसलिए यह question मातपूर बनता, question इस तरीके से भी फ्रेम किया जा सकता था, कि इंडिया का पहला prepared wallet card कार्ड कौन सा है, तो यह in casu हो जाएगा, और यह करूर रश्या bank द्वारा जोने लांच किया गया, इसका हेट्वाटर करोन तमिल नाडू में है, इसकी tagline हो जाएगी smart way to bank, ठीक, लेग नेक्स्ट question देखेंगे, name the first Indian bank to launch the COVID-19 emergency credit line, see easier to provide funds to business affected by the infectious coronavirus, संक्रामक coronavirus से प्रवावी देशायों को धन प्रदान करने के लिए COVID-19 अपात कालिन credit line launch करने वाले पहले भारती bank का नाम बताना है, options आप लोगों के सामने दिये गए हैं और इन सभी banks के headquarters और इनकी tagline, इनकी tagline आप लोगों को पताऊने चाहिए, यह आपको permit करके बताएंगे और इसका जो answer हो जाएगा, इसका answer हो जाएगा option number C, State Bank of India, इस्टेट बैंक आफ इंडिया ने Corona से affected business की मदद करने के लिए जो भी business Corona से प्रहावित रहे उनकी मदद करने के लिए COVID-19 emergency credit line, जो है यह launch किया हुआ है, इसके माद्यम से वो जो है business को credit line देगी, उनको fund प्रदान करेगी, State Bank of India इसका answer हो जाएगा, ठीक ना, और इस credit line के तहत में जो business man को loan दिया जाएगा, महिनों के लिए यह loan दिया जाएगा, ठीक ना, और maximum कितना लोन दिया जा सकता है, कुश्य ने भी पूंचा जा सकता है, कि COVID-19 emergency credit line के द्वारा, जो भी SBI के द्वारा launch की गई है, maximum कितने रुपए तक का loan दिया जा सकता है, और यह बारा महिने के लिए यह loan दिया जाएगा, ठीक, इंचलिए next देखेंगे, What is the maximum limit of on lending allowed for NBFCs for the term lending component under agriculture per borrower as per revised norms of RBI, NBFC के लिए term lending गटक के लिए RBI के सिंसोदित मान दंडों के अनुसार प्रति उधार करता के तहत, क्लिश्रिन की एदिक्तम स्जीमा क्या है, हिंदी अगर ना समझ में है, तो आगने लिए सासानी से आप्लोग समझ लिएगा, हिंदी के international यहीं ऐठाए, और इसका जो आंसर हो जाएगा इसका अंसर हो जाएगा दसलाख उपसophone सीज्स नमभर सीटनाख रुपए पर बारुवर ठीक ना दसलाख रुपए पर बारुवर इसका अंसर हो जाएगा, Micro and Small Enterprises के लिए, 20 लाग रुपय पर बाखर निश्के लिए नविदाकों कहा, Micro and Small Industries के लिए जो है वीस लाग रुपय पर बाखर को दिया जाएगा और Housing Sector के लिए भी 20 لاग रुपय पर बा रुपय दिया जाएगा ठीक, और जबकि NBFC के लिए 10 लाग रुपए पर बार वर दिये लिए है ठीक चलिए अगला कुशिन देखिए How much amount is opened for an emergency credit line for the S-Bank by the Reserve Bank of India भारती Reserve Bank द्वारा S-Bank के लिए आपकालिन credit line के लिए कितनी राज से दी जाएगी और इसका अंसर हो जाएगा 59,000 क्रोन और सी 59,000 क्रोन यस बैंक के रिकंस्ट्रेक्शन प्लान के बाद में RBI जो है 69,000 क्रोन 59,000 क्रोन रुपए की line of credit जो है यस बैंक को देने जा रहा है ठीक इसी तरह की line of credit 16 साल पहले 2004 में Global Trust Bank को दिया गया था Global Trust Bank भी 2004 में डोब रहा था ठीक ना कुछ टाइम पे भी उसको बचाने के लिए जो है इसको भी line of credit दिया गया था लेकिन बच नहीं पाया था बाद में इस बैंक को OBC Bank में मर्ज कर दिया गया तो OBC Bank में Oriental Bank of Commerce में Global Trust Bank को MRG कर दिया गया था और यस बैंक के रिकन्स्ट्रक्शन के बाद में इस बैंक के Board of Directors की qi kutल संख्या कितनी हो जाएगी कुछी ने बनके आ रहा है कुछी ने भी ठाएम हो सकता है कि यस बैंक के reconstruction के बाद में यस बैंक के Board of Directors में total कितने इस बैंक के बोड आफ डारेक्टर्स में अब टोटल आठ मेंबर है रमेश सुपति रिटायर्ट एस MDN CEO of which of the following private sector bank रमेश सुपति निम लिखित में से किस निजी छेतर के बैंक के MDN CEO के रूप में सेवा निब्रित हुई है options आप लोगों के सामने है जिनसे भी अगले तीन सालों के लिए इनको जो है MD और CEO बनाया गया हुआ ठीक ना और वरतमान में यह इनसलेंट बैंक के कंजिमर है ठीक विच स्मॉल फिनांस बैंक इलांग बीद नपीस यह लॉंजड यूपी आई बेस्ट यूपी आई की विए बेस्ट लोन इंस्टॉल्मेंट पेमेंट फैसलिटी एनपीस यह के साथ में मिलकर किस लगवित बैंक ने कि विए आ आधारि बैंक और जन्समॉल फिनेंस बैंक का हेड़ का सहा फर है यह आको प्रमेंट करके बताएंगे नेंधी पब्लिक सेक्टर मैंक विच प्रवाइडग सभी यूविड सहाया लोन ये जो हैच गोवुड सहाया लोन पदान करता है और आपसन साफ नुगों के सामने है इनके सब के हेटपार्टर टैग लाइन हमेशा बोलना हूं फिर से बोलना हूं हेटपार्टर टैग लाइन आपनों पता हो नहीं चाहिए और इसका आंसर ऑप्सन नंबर ही इंडियन बैंक गुर्प का मतलट की प्रटेट से ग्रोप को एक लाख रुपई का लोन दिया जाएक और उस चे उनको की इन्दर जितने भी वेक्ते रहेंगे उनको प्रतेक वेक्ते को मैक्सिम्मрь shrubय तक का लोन दिया सकता फ्रतेक डिचल हह घंबर पांस जा रुपय तक का लोन ले सकता है और लोन का जो टेनियोर हो गई यह 36 महीने याने की तीन सानों के लिए 36 महीनों के लिए यह लोन दिया जा सकता है ठीक चलिए अगला देखें के अगला कुक्शन क्या कह रहा है एस पर दी सेवेंथ बाइं मंतली मोनेटरी पॉलसी स्टेट्मेंट 2019 तो टेंटी वाट इस दक करेंट रिवर्स रेपो बेट पहले यह पहले यह 5.15 परसंट वा करती थी पाइप मैंट वाइंट की बात हो गई अगर हम लोग अमेंट की बात करें वर्तमान मिं CRR मैं ₹फ रू पॉइंट की बात करें तो को मैं की बाता में ₹इट वर्तमान में फिकना Honda CRR की नहीं पलगे अगर हं लोकी बात करें to research मामन Mississippi फॉर परसंट स्चा है चार प्रसंट ये धीन होगे फोगोगर वर्तमान में स्थाथ में स्था वखाभए ह५िकर ने 9 चार प्रप्सा थे और पहले 4.9 परसंट तो लिए अगला कुशिन देखते हैं ECOREP has estimated इंडिया GDP for the financial year 2021 as 2.6 the ECOREP is the research team of which are the following ECOREP ने जो है वित्वर्स 2021 के लिए भारत की GDP के अनुमान 2.6 percentage बता रहा है ECOREP दिम लिकित में से किसकी सोध टीम है किसकी research team है सबसे पहले चीज तो यह इस्ट में जो हमारा prediction है यह भी जानना ज़रूरी है क्यों सी इंटिटी की कौन सी कंपनी की कौन सी सनस्था की research team है इसका जो अनसर हो जाए को option नंबर A State Bank of India State Bank of India की research team है एक तोड़ा है फिच आर्बिया डेप्टी गवर्नर हैस गट ए वन ये एक्स्टेंशन आप सर्विस थाम अप्रेल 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 इस आर्बिया डिप् देखेंगे इस वीडियो का भारत रिटिंग और अंगमान के अंशार बित्वर्ज दोजार बीस किस के लिए भारत की डीपी गलिदि क्या रहने वाली है इसका अंसर बित्तिक्वर्ज रहने वाली है इसका अंसर अप्शन नमबर इससे बाहर कुछ नहीं आना चाहिए इसमें वीडियो को धंग से सुना होगा जो मैंने वाले टाइम में एक दो दिन के अंदर में मार्च मंत के सबसे अधिक मात्यून को बना रहा हूं उसके काम में कर रहा हूं बहुत जल्दी आप मुखमिल गया है इसके तुर्णत बाद में मार्च मंत की इस्टेटिक का भी एक वीडियो में लेके आँ ठीक ना ऐसा नहीं देकि इस्टेटिक में क्या होता है इस्टेटिक में आप लो इस्टेटिक में रहेगा उसी को उठाके ले आएंगे उसके वीडियो आप लोगों की स्टेटिक का भी डिवीजन होता रहे ठीक ना और इन सारे वीडियो के अगर आप लोगों को पीडियाप चाहिए तो फेस्ब्रूप है हमारा आपको आप जाकर जोएन कर सकते हैं वहा आप लोग आपर जाकर इसको जोएन कर सकते हैं इसके साथ साथ तेलेग्राम चैनल भी है हमारा आप लोगों पर जोड़कर वहां से पीडियो डाल दिये और इस वीडियो के नीचे देखिए मेरा वाटसप नंबर भी डिस्प्ले हो रहा होगा वहां से भी आप परस्नली अ सकते हैं तो इन सारी चीजों को आप लोगों से पढ़िए अच्छे से पढ़िए और आने वाले वीडियो में हम लोग जो है मार्च मंत के 100 इंपॉर्टेंट करेंट अपर इसके प्रिशन भी आप लोगों के साथ डिस्कस करें तिक आज के लिए इतना है थैंक्यू सूमच बीज है से लोगओ वेफων है जिक वीजोओ के लोगों से थ пад 오래 औरा है रह बाले समist करेंगदों लोगों से करेंगा मां लुटर्ण के 5-6 jestem लोगों से तंज लोगल्ते हैं अला के सो नतर बाले हैं अपरब में हैं लोगों से ऑ वाले अजमश में आरे हैं परफ घुशन हैं